कौन कहता है कि आसमां में सुराग नहीं हो सकता? कौन कहता है कि आसमां में सुराग नहीं हो सकता? एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। जैसा कि बिहार के सभी लोक शिक्षक जानते हैं कि आज लोक शिक्षकों से संबंधित पटना हाई कोर्ट में एक निर्णायक आदेश आने वाला है और सीरियल नंबर 135 पर है। तो इसी सुनवाई के क्रम में सहयोग करने के लिए बहुत से लोक शिक्षक पूरे बिहार के कोने कोने से आए हुए हैं। तो लोक शिक्षकों का जो अभी जो वर्तमान स्थिति है उस पर ये चर्चा करेंगे। और जैसा कि ये सभी साक्ष्य देखे हैं तो इनका जो मकसद है कि बिहार के और भी जो लोक शिक्षक हैं उनको ये उत्साह इस चैनल के माध्यम से देना चाहते हैं कि लोक शिक्षक को निराश होने का ज़रूरी नहीं है। लोक शिक्षक का जो ऐतिहासिक जो ऑर्डर है, ऑर्डर सात पर है और सी डब्ल्यू जे सी बहत्तर इक्यासी ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस ये संध के रूप में फाइल है। इसका हो सकता है आज ये आदेश आ जाए। तो इसी से संबंधित जो हालात है उस पर चर्चा करने के लिए मौजूद है।
मैं मुन्ना कुमार सारण जिला से दरियापुर प्रखंड। मैं लोक शिक्षक। आज सत्ताईस तीन दो हज़ार चौबीस को यह मीटिंग रखा गया है। आज हम लोगों के हाई कोर्ट में आज सुनवाई है, जो सुनवाई हम लोगों के कुछ देर बाद होने वाला है। आज सभी लोग शिक्षक हमारे यहाँ उपस्थित हैं। हम लोग दिल लग्न से लगे हुए हैं और हम लोग बहुत दर दर के ठोकर खाए। जो आज हम लोग यहाँ उपस्थित हुए हैं वो मेराज दिन का Merajuddin सर का ही दुआ है। और हम लोग चाहेंगे कि जितने भी बिहार के लोक शिक्षक हैं वो आकर के हम लोगों के साथ जुड़ें और सभी का कल्याण होगा। इसलिए कहावत कहा हुआ है कि मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता दोस्तों, हौसलों से उड़ान होती है, हौसलों से उड़ान होती है। इसी चंद शब्दों के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय लोक शिक्षक।
मैं अशोक कुमार सिंह, गायघाट, मुजफ्फरपुर, लोक शिक्षक। इस चैनल के माध्यम से तमाम प्रदेशवासियों, हमारे लोक शिक्षक भाइयों को मैं अपने तहे दिल से नमन करता हूँ। आज बहुत सुंदर मौका का है और हम सभी लोग पढ़े लिखे लोग हैं, मैट्रिक हो, इंटर हो, बीए हो या अन्य और भी हो। एक दिनकर जी का पंक्ति था, लेना अनल किरीट भाल पर ओ आशिक होने वाले, काल कुट पहले पी लेना सुधा बीज बोने वाले। लगातार हम लोग जिस मुकुट को पहन करके चले हैं, उसमें तो बहुत सारा काल कंकट आता ही है, जाता ही है, मगर सबको बीज को, उस बीज को पी करके ही वह बीज को बोया जाता है। इसलिए वह क्षण समय का घड़ी है। आज ही दो बजे का इंतज़ार है। सभी लोग शिक्षक भाइयों से आग्रह है कि इस इंतज़ार की घड़ी को देखें और आगे हमारे कुछ और अन्य भाई है।
आज <clears throat> मिलर हाई स्कूल के प्रांगण में हम तमाम सारे बिहार के लोक शिक्षक एकत्रित हुए हैं और उसमें हम सब सत्ताईस तीन दो हज़ार चौबीस यानी कि आज ही जो सी डब्ल्यू जे सी बहत्तर इक्यासी अब्लिक दो हज़ार उन्नीस का जो है सेकेंड सेकेंड फ़ेज़ में जो सुनवाई होना है और उससे पहले हम लोग आपस में ये मीटिंग का जो है कुछ नीति, मीटिंग के माध्यम से नीति बना रहे हैं कि अगला लड़ाई आज अगर बहस हो जाती है, निर्णय आ जाता है तो अच्छी बात है। हम सब लोगों, लोक शिक्षकों के लिए एक बड़ी उपलब्धि होगी और इसके साथ ही <clears throat> तमाम लोक शिक्षकों को कहना चाहते हैं कि हम और आप और इस तरीके से सरकार से लड़ते आ रहे हैं और सरकार अपने आप को क्या समझती है, हम लोग बताना चाहते हैं कि हम लोग शिक्षक सही हैं, सही रास्ते पे चल रहे हैं हैं और सरकार जो किया है उसका जो है खाज खामियाजा सरकार को भुगतना पड़ेगा।
ना हम बाद में बोलेंगे।
आने वाला समय में हम सारे बिहार के लोक शिक्षक धैर्य बना के रखें और आज का जो निर्णय निर्णायक होगा और मैं विशेष बहुत सा वक्ता हैं, इसलिए मैं कम शब्दों में अपने बातों को समाप्त करूँगा। लेकिन मैं एक हम याद दिला दें कि लोक शिक्षक, हम बिहार के तमाम लोक शिक्षक होंगे कामयाब। हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। हो हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। जय हिंद, जय भारत, जय लोक शिक्षक।
मैं निरंजन कुमार, प्रखंड बेलागंज, जिला गया के हूँ और मैं मेरा मोबाइल नंबर पंचानवे बहत्तर डबल ज़ीरो अंठानवे उनचालीस है और मैं गया ज़िला से आता हूँ और हमेशा Merajuddin का जो सर हैं उनको साथ दिया हूँ और आगे देने का भी प्रयास करूँगा। और जो सरकार हम लोग को हटाया है, मुझे गलत बताया है और मैं आज गलत नहीं हूँ, आज सरकार ही गलत है, आज उसका फैसला होने वाला है। क्या दूध का दूध, पानी का पानी होता है। और मैं अपने बिहार और गया ज़िला की जितने लोक शिक्षक भाई हैं, मैं सबको ये इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि सब एक साथ हों, आएँ और हम लोग को उत्साह बढ़ाएँ।
मेरा नाम संगीता कुमारी है, मैं पटना जिला से हूँ, फतुहा प्रखंड की हूँ। मेरा मोबाइल नंबर है निन्यानवे चौंतीस पाँच सौ चार सौ सत्ताईस, बासठ ज़ीरो अठारह छियानवे नौ सौ चौदह। और मैं इसमें काफ़ी संघर्षशील महिला हूँ और हम सभी भाई बहन मेराज सर के साथ ही मिल कर के काम कर रही हूँ। कृपया जितने भी लोक शिक्षक संघ है, जितना भी भाई एवं बहन हैं, सब कोई मिल कर के आएँ और हाँ, इसका कदम से कदम मिला कर के साथ रहें, क्योंकि हम लोग इतना दिन से संघर्षशील इसमें हैं और संघर्ष कर रहे हैं। अब हम लोग उस मुकाम पे आ पहुँचे हैं, क्योंकि आज हम लोग को सेकंड पाली में हम लोग को न्यूज़ अच्छा मिलने वाला है। आज हम लोग बहुत खुशी में हैं। इतने कह कर के मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ।
धन्यवाद संगीता बहन। मैं सबसे पहले अपना परिचय बता दूँ। मैं विजय कुमार पासवान समस्तीपुर जिला का मोहद्दीनगर प्रखंड के छोटा सा गाँव लखनपुर है, वहीं मेरा जन्म स्थान है। दोस्तों, लोक शिक्षक भाई मेरे, आज का दिन बहुत ऐतिहासिक दिन होगा। मेराज सर के द्वारा आज सत्ताईस तीन दो हज़ार चौबीस को आज निर्णायक फैसला होने वाला है। प्रभु अगर हम लोग को थोड़ा सा भी अगर ऊपर अगर मान सम्मान होगा तो प्रभु हम लोग को अच्छा सा मैसेज देंगे और अच्छा नहीं जाएगा। इसी के साथ मैं अपना वाणी को विराम देता हूँ। आगे बोलने के लिए तो काफ़ी मेरे लोक शिक्षक भाई हैं, वो थोड़ा बोलेंगे।
मैं मोहम्मद रफ़ी आलम, सारण जिला से, गर, गरखा प्रखंड से। मेरा मोबाइल नंबर है double eight two five one two zero eight double four. मैं लोक शिक्षक को नमस्कार करता हूँ पूरे बिहार के आए हुए तमाम लोगों को।
हम आवेश आवश्यक सूचना देना चाहते हैं कि पटना के मिलर स्कूल में Merajuddin साहब जो लोक शिक्षक हैं, उन्होंने एक बैठक रखा है जो सेकेंड हाफ में पटना हाई कोर्ट से गुड न्यूज आने वाला है। हमारे पूरे बिहार प्रदेश के लोक शिक्षक को बोलना चाह रहे हैं कि एक बार इनका सहयोग फिर से हर चीज़ को भुलाकर साथ दे। ना।
जो बात हम लोग अभी यहाँ पे रखे, यहाँ पे उपस्थित हमारे अशोक भाई, सुधीर भाई, संगीता बहन, Merajuddin सर के तत्वावधान में यह आयोजन किया गया है। मेरा भी मोबाइल नंबर पंचानवे पच्चीस अड़तीस इकहत्तर तिहत्तर, मुन्ना कुमार शर्मा, सारण जिला, दरियापुर प्रखंड के निवासी हैं। मैं इतना ही बात कहकर मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ।
तो ऐसा है कि चूँकि आज सुनवाई का अहम दिन है तो जैसा कि अभी सुधीर भाई भी बता रहे थे कि ये बात तो सत्य है कि जब मैं लोक शिक्षकों के कार्य के लिए शुरू में जब मैं आया तो ऐसा उस समय बाधा था कि लगता नहीं था कि ये कार्य यहाँ तक पहुँचेगा, लेकिन कार्य इस मकाम तक जो पहुँच गया, आखिर मेरा ये कहना है कि ये लोक शिक्षकों से संबंधित ये सबूत है। आखिर सरकार या जो सिस्टम है कब तक हमारे आवाज़ को दबाएगी? तो जिस समय एक शेर था कि सितम के दौर में हम अहले दिल ही काम आए, ज़बां पे नाज था जिनको वो बेजवां निकले। यानी कि बिहार के बहुत से ऐसे नेता अपने आप को नेता मानते थे कि लोक शिक्षकों का वो अपने आप को हमदर्द समझते थे, शुभचिंतक समझते थे। यही वो मिलर हाई स्कूल का मैदान है जहाँ बहुत से नेता आए कि लोक शिक्षा के लिए मैं ये कार्य करूँगा, वो कार्य करूँगा, लेकिन परिस्थिति को समझते हुए, हालात को समझते हुए ये लोक शिक्षकों का जो सबूत है, सबूत इकट्ठा किया गया और आज पटना हाई कोर्ट, जिसको रिकॉर्ड न्यायालय कहता है, वहाँ हाई कोर्ट के रिकॉर्ड के पटल पर लोक शिक्षकों के बेगुनाही का सबूत आज ये चीख चीख कर कह रहा है कि लोक शिक्षक सच में लोक शिक्षक का जो विद्यालय था उसी को लोक शिक्षण केंद्र को ही विद्यालय बनाया गया और जो लोक शिक्षकों का हक अधिकार था सिर्फ उसको सरकार के दाव पेच के कारण उसको लोक शिक्षकों को अधिकार से वंचित किया गया। लेकिन आज भले ही हमारे साथ जो भी लोक शिक्षक है ये संख्या में कम दिखते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये लोक शिक्षक इनका हौसला कम नहीं है। और जैसा कि गीता में था कि तू जय पराजय दुख सुख लाभ हानि को समान समझ के कर्म कर, तो इसी फॉर्मूला के तहत यहाँ ऐसे लोक शिक्षक हैं जो अपने कार्य को त्याग करके, यानी जय पराजय, दुख सुख लाभ हानि को त्याग करके आज हमारे सामने है। तो अब लोक शिक्षा का जो अगला स्टेज जो शुरू हो सकता है वो इस प्रकार से होगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जजमेंट हो सकता है आज सुनवाई हो जाए, क्योंकि पिछले डेट पर एक सौ अड़सठ नंबर सीरियल पर था, आज ये 135 नंबर पर है। तो जब मैं अंदर गया हूँ, लिस्ट पर देखा हूँ, सवा दो बजे से है, वो बोला है टाई अप मैटर के बाद आपका सुनवाई हो सकता है। तो बाय the वे हो गया, अच्छी बात है। अगर नहीं होता है फिर भी हम हिम्मत हारने का कार्य नहीं करेंगे। और जो ही अगला अगर बाय the वे आज हो गया तो अच्छी बात है, क्योंकि आपका सारा सबूत है। सरकार अभी तक जो उसमें जवाब फाइल की है उसमें एक भी सबूत का चर्चा नहीं किया है कि आखिर हमने जो ज़मीन रजिस्ट्री कराया था वो सही है या गलत है, प्रधानमंत्री ऑफिस का रिपोर्ट सही है या गलत है। एक जगह पर लिखा हुआ है उस नियमावली में कि शिक्षा मित्र को वेटेज दिया जाएगा लोक शिक्षक के तरह, और उसी में <coughs> बीस के तीन में लिखा हुआ है कि शिक्षा मित्र पंचायत शिक्षक समझे जाएंगे। तो हमारे साथ ये पक्षपात नहीं तो और क्या था। तो अब चूँकि क्या है कि लोक शिक्षक आप देख लीजिए ये जग चुका है, और अब जो अगला स्टेज है अगर आदेश आ भी जाती है तो उसको लागू कैसे कराना है। तो बिहार के जो भी लोक शिक्षक है आप इस बात को समझ जाइए, अगर लोक शिक्षकों का मैंडमस आदेश आता है तो उसी कॉपी को हम लेकर चाहेंगे सरकार के पास जाएं, सुप्रीम कोर्ट का जो अथॉरिटी है वहाँ जाएं, या, या जो भी और भी जो तरीका है, यानी किसी तरह उसको लागू करा लें। अगर आदेश अगर आता है तो अगर एक लोक शिक्षक का आदेश आता है तो समझिए सबका आदेश हो गया। तो यही कहना है और संत के रूप में है, चूँकि ये जो कार्यकलाप इसी मिलर हाई स्कूल में हुआ था और उस समय जो जीता हुआ मिहिर कुमार, जस्टिस मिहिर कुमार झा साहब का जो आदेश है उसी को लेकर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। उस समय भी ये संत के रूप में था, आज भी ये संत के रूप में है। तो अगला जो हम लोगों का अब रणनीति है, जो अगर आदेश आ भी जाता है तो उसको लागू कैसे कराना है। देखिए लोक शिक्षक बिहार के हमने पहले गलती कहाँ किया कि मिहिर कुमार झा साहब का आदेश था उसको छोड़ दिए। उसको छोड़ने के बाद न तो उसमें आदेश पारित कराया गया, न तो आके कोर्ट को बताया गया, उस आदेश को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। लेकिन उसमें क्या है कि मिहिर कुमार झा साहब के ही आदेश में ऐसा लिखा हुआ है कि कुछ लोक शिक्षक नियोजित किए गए, अदरवाइज अभी तक जो भी आदेश पारित हुआ है उसमें तो इसका चर्चा भी नहीं है। तो अब क्या है कि आने वाला जो स्टेज होगा कि आखिर जो आदेश आता है उसको लागू कैसे कराया जाए, यानी लोक शिक्षक पूरे बिहार का किस तरह से कल्याण हो इसके लिए प्रयास किया जाए। तो यही जो भी लोक शिक्षक है, इनसे बहुत से लोक शिक्षक आप मोबाइल नंबर भी डाले हैं, इन लोगों से कांटेक्ट करके आखिर सहमति बना के रहिए। अगर बाई the way अगर सचिवालय में ही जाना होगा लागू कराने के लिए तो कोई तो गार्जियन चाहिए आपका। तो इस प्रकार से आगे अब जैसे गृह मंत्रालय में आपको जाना है, कंप्लेन करना है, तो कोई तो जाने वाला होना चाहिए। तो स्टेज में समझता हूँ अब चूँकि आज सुनवाई हो सकता है, बाई the way अगर नहीं भी हो पाया तो फिर डेट आएगा। और ये सबूत जो आपका जो बेगुनाही का जो सबूत है, सभी लोक शिक्षक यहाँ जो भी हैं सूझबूझ वाले हैं। और मैं समझता हूँ कि ये लोक शिक्षकों का अभी तक का जो समझिए तो मैंडमस आदेश, परमादेश आदेश आने का संभावना है। और जिस हिसाब से सबूत फाइल है इसमें डाला गया है आपका हाई कोर्ट के पटल पर, तो मैं समझता हूं आपको हर वीडियो में कहता हूं कि डायरेक्टर को बुलाने का मतलब ही यही था कि जो कोर्ट है उसको समझ में आ गया है कि लोक शिक्षक सभी बे यानी बेगुनाह है। ये सभी शिक्षक शिक्षक बने या सरकार के किसी विभाग में समायोजन करने के हकदार हैं और सबूत ऐसा साबित कर रहा है कि इनके साथ जुल्म हुआ है, ज्यादती हुआ है। तो अब चूँकि क्या है, जो बीत गई सो बात गई, जैसा कि अभी रफ़ी आलम साहब भी कह रहे थे कि अब चूँकि क्या है कि किसी प्रकार से जो आदेश आता है उसको कैसे लागू कराया जाए ताकि बिहार के सभी लोक शिक्षकों का कल्याण हो। और इसी आशा उम्मीद के साथ हम बिहार के लोक शिक्षकों से ये कहने वाले हैं कि आप जहाँ भी हैं, आप हम लोगों के जो भी ये नज़रों के सामने हैं, आपके दर्द को मैं अच्छी तरह समझता हूँ। और आप कहीं भी रहें, जो नंबर दिया गया है उनके कांटेक्ट में रहें, संपर्क में रहें, क्योंकि आगे जो भी आदेश आता है उसका अध्ययन करके आपके लिए उचित कदम उठाया जाएगा। तो इससे पहले मैं आपको बता दूं, ये ऑर्डर सात पर केस है। इससे पहले लोक शिक्षक आए पटना हाई कोर्ट में, अपना मौखिक रूप से जो कहना था कह के चले गए, लेकिन इसमें सरकार से जवाब लिया गया और सरकार के जवाब के बदले में जवाब फाइल किया गया। चूँकि क्या है कि लोक शिक्षक ऐसा है कि ये पूर्व में इसको अनुभव हो चुका है कि किसी वक्त भी जो है, जैसे कुछ लोग शिक्षक नियोजित कर लिए गए, हो ना हो इस बार भी कुछ कर ले, कुछ को नहीं हो, लेकिन ऐसा नहीं है, आप सबों का कल्याण हो, उसी के मद्देनज़र लोग कुछ लोक शिक्षकों का एक कमेटी बनाया गया है। अब कमेटी में अब सोचने वाली बात है भाई, जो आगे आएगा उसी का ना, उसी को कोई गले से लगाएगा। अब जो घर में बैठे हुए हैं उनसे कैसे होगा? तो यही कहना है कि ये जो भी लोक शिक्षक हैं, चाहे अशोक भाई हैं, मुन्ना जी सारन हैं, सुधीर जी हैं, रफ़ी आलम साहब हैं, या और संगीता बहन हैं, निरंजन जी हैं, या सतार भाई हैं, विजय जी हैं, अरविंद जी हैं, जो भी लोक शिक्षक भाई हैं, उन ये आपके सेवा के लिए तत्पर हैं। और कम शब्दों में एक और बा, मैं बात कहता हूँ कि ये सरकार का जो दाव पेच है, आप घबराइए नहीं, क्योंकि हो सकता है आपको यहाँ डिले हो जाए, आपका आदेश आने में दस दिन लग जाए, पंद्रह दिन लग जाए, बीस दिन लग जाए, लेकिन आपका आदेश आना ही आना है।
और आप निर्दोष हैं, बेगुनाह है, ये आपको वो आदेश साबित करेगा जब आप नौकरी में चले जाएंगे। स्वतः ही आप कहने का मतलब सरकार गलत थी, आप सही थे। तो यही इस चैनल के माध्यम से मेरा संदेश देना है कि हमारे उत्साह में कहीं कोई कमी नहीं है और जो भी लोक शिक्षक भाई जहां भी बिहार में है रहें, आप हमारे नज़रों में हैं। जो ही आदेश आता है कोशिश किया जाएगा कि सब पर लागू हो। तो आज सुनवाई है, देखिए अगर सुनवाई हो जाता है अच्छी बात है, बाय the way जो भी होगा फिर आपके लिए अच्छा से प्रयास किया जाएगा। तो जो भी सक्रिय हैं लोक शिक्षक, उनसे कहना है कि आप डिसिप्लिन दिखाइए इस बार और पुरानी बातें हैं उसको भूल जाइए, आगे क्या करना है उस पर आप दीजिए, चूँकि जो ही आदेश आएगा अब उसको लागू कैसे कराना है, अगला चैलेंज ये है। तो ये channel The Eagle by Md Merajuddin देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और कोई कुछ बोलेंगे तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और देखिए जो भी होगा आपको इस चैनल के माध्यम से आपको आगे सूचना दे दिया जाएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।